हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay education. उत्तर प्रदेश BSc nursing course में एडमिशन के लिए गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज की कट ऑफ क्या रहती है, कितने नंबर पर मुझे सर गवर्नमेंट कॉलेज में प्रवेश मिलेगा और कितने नंबर लाने पर मुझे प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, मैं इस पर कंप्लीट जानकारी आपको देने वाला हूं। यूपी के अंदर BSC नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेज में कैसे एडमिशन होगा और प्राइवेट कॉलेज में कैसे एडमिशन होगा, कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। मेरे प्यारे साथियों, मैं आपको बता दूं, यूपी में एक यूनिवर्सिटी है बच्चों जो BSc नर्सिंग कोर्स करवाती है और उस यूनिवर्सिटी का नाम है ABVMU यानी अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी। बच्चों, ये यूनिवर्सिटी एक एग्जाम करवाती है और उसका नाम है CNET, common nursing entrance test. CNET exam में physics, chemistry, biology, nursing aptitude, English और जीके, इन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेरे दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आपका सपना गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने का है, आपका सपना टॉप गवर्नमेंट कॉलेज से BSc नर्सिंग कोर्स करने का है, तो आपको ये paper pattern फॉलो करना ही पड़ेगा बच्चों, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के 120 क्वेश्चन आएंगे और SYLLABUS रहेगा इलेवेंथ और ट्वेल्थ का। और नर्सिंग एप्टीट्यूड नाम का एक सब्जेक्ट है बच्चों, जिसमें हॉस्पिटल्स के बारे में, हमारे हेल्थ के बारे में, डिजीज के बारे में, हमारे बॉडी के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बेसिक है ना। तो ये टोटल 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इंग्लिश के 20 और जीके के 20, टोटल मिला के 40 क्वेश्चन। तो नर्सिंग एप्टीट्यूड, इंग्लिश और जीके, इनके भी 80 क्वेश्चन हो गए। तो 120 पीसीबी के और 80 इसके, टोटल कितने हो गए बच्चों? 200 क्वेश्चन आपके UP BSc nursing entrance exam में आएंगे। क्या पेपर में नेगेटिव मार्किंग होगा? जी नहीं, बिल्कुल भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और SYLLABUS इलेवेंथ और ट्वेल्थ का है। अब सर, क्या पेपर दोनों मीडियम में होगा? क्या पेपर बोथ मीडियम में होगा? तो बच्चों, मैं इस पे कई बार आपको बता चुका हूं कि हम लोग दोनों माध्यम में पेपर करवाने के लिए पूरी मुहिम चला रहे हैं।
अभी भी हमारी मुहिम बच्चों रुकी नहीं है, लेकिन यूनिवर्सिटी ने अभी तक साइट पे कुछ भी नहीं डाला है। मैं खुद व्यक्तिगत तौर पर बच्चों अटल बिहारी वाजपेयी यूनिवर्सिटी के जो एग्जामिनेशन कोऑर्डिनेटर हैं उनसे मिल चुका हूं, मैं डीन सर से मिल चुका हूं। मेरे दोस्तों हाल ही में राजस्थान के एम्स में एक कॉन्फ्रेंस रखा गया था जिसमें सभी यूनिवर्सिटी के प्रतिनिधि आए थे और वहां पर मैं और मेरी जो नर्सिंग की टीम थी हमने मिलकर के ज्ञापन दिया, उनको एप्लीकेशन दी और रिक्वेस्ट की, तो उन्होंने हमें भरोसा दिलाया था कि पेपर दोनों माध्यम में होगा, लेकिन अभी बच्चों कंफर्म नहीं है। इसलिए मेरा निवेदन है कि आप दोनों मीडियम में स्टडी करें। Vijay Education app का जो अटल बैच है उसमें आप जुड़ करके उसमें इंग्लिश मीडियम का जो बच्चा है वो इंग्लिश में पढ़ें, लेकिन जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं वो हिंदी के साथ साथ इंग्लिश माध्यम वाली क्लास भी देखते रहें। बेटा केवल हिंदी में आप मत पढ़ना, मैं अभी कह रहा हूं, क्योंकि बेटा अभी वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन नहीं आई है, है ना? बिल्कुल। इसलिए हम लोग Vijay Education app के अंदर भी बेटा इंग्लिश में भी क्लास चलाते हैं, आपको पता है ना। अटल बैच के अंदर शाम के टाइम छह बजे से लेकर के नौ बजे तक आपकी इंग्लिश मीडियम में क्लास चल रही है और मॉर्निंग के अंदर Vijay Education app में बेटा हिंदी मीडियम में क्लास चल रही है। तो ये ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हमारे जो विद्यार्थी हैं यूपी के, उनको किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होना चाहिए। कल को अगर पेपर इंग्लिश में भी हो गया तो भी हमारी क्लास ऑलरेडी चल रही है, तो मेरा कोई भी बच्चा, मेरा कोई भी विद्यार्थी पीछे नहीं रहना चाहिए, चाहे वो हिंदी माध्यम का भी क्यों ना हो, हिंदी मीडियम का बच्चा भी अच्छा रिजल्ट दे, बढ़िया रिजल्ट दे। इसके लिए बेटा जब तक वेबसाइट पे प्रॉपर नोटिफिकेशन ना आए तब तक हिंदी माध्यम का बच्चा अपना बाईलिंगुअल क्लास देखता रहे बेटा, ठीक है कि नहीं? ये मेरा हाथ जोड़ के निवेदन है। और मैं यूनिवर्सिटी में मेरे दोस्तों जो है यूनिवर्सिटी के जितने भी काउंसलर हैं, जो टीम है, मेरा उनसे भी हाथ जोड़ करके निवेदन है कि हमारे उत्तर प्रदेश के बच्चों के साथ आप न्याय कीजिएगा। और यूपी में सेशन जो 2024 का एग्जाम है, प्लीज जैसे बाकी राज्यों के अंदर हिंदी इंग्लिश दोनों में होता है, वैसे यूपी के अंदर भी ये 2024 का एग्जाम आप दोनों मीडियम में करवाइए, ठीक है ना? बिल्कुल जी। अब देखिए बेटा, पिछले साल जो मेरिट रही थी वो क्या रही थी, और एक मैं खुशखबरी बताना चाहता हूं बेटा, पिछली बार जो हाईएस्ट सिलेक्शन हुए थे ना वो हिंदी मीडियम वाले बच्चों के हुए थे। तो आप घबराइए मत, आप डरिए मत, आप ये मत सोचो कि मैं हिंदी मीडियम से हूं।
बेटा भले ही आप हिंदी मीडियम से हो, लेकिन देखो इंग्लिश है, जीके है, नर्सिंग एप्टीट्यूड है, ये तो सभी को एक जैसा ही पढ़ना है। फिजिक्स केमिस्ट्री है तो उनमें भी 50 परसेंटेज टर्मिनोलॉजी वैसे ही इंग्लिश में ही होती है बेटा, तो ज्यादा डरे ना। वन लाइनर क्वेश्चन आते हैं, बहुत इजी पेपर आता है, आप आराम से क्वेश्चन समझ लोगे। वहां बेटा आपको लिखना थोड़ी ना है कुछ, आपको तो केवल क्वेश्चन को समझ के टिक करना है बस। तो डरे ना, घबराए ना, फुली मोटिवेटेड रहें और आगे बढ़ें आप। देखिएगा, अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना है बेटा, तो मैं आपको बताता हूं आपको कितने नंबर लाने पड़ेंगे। देखिए बच्चों, इतना तो आपको कंफर्म है कि हमारा पेपर कितने नंबर का होगा, 200 क्वेश्चन आएंगे और हमारा जो पेपर है बेटा वो 200 मार्क्स का होगा, 200 नंबर का होगा। ठीक है बेटा, बिल्कुल 200 मार्क्स का हमारा पेपर होगा और 200 क्वेश्चन आएंगे और उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अगर मान लो आपको 200 में से 170 क्वेश्चन आ रहे हैं या 140 आ रहे हैं, जितने भी क्वेश्चन आपको आ रहे हैं पीछे बचे हुए क्वेश्चन भी आपको अटेंड करने हैं बेटा, ध्यान रखना, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। समझ में आई बात? बिल्कुल। अब सुनिए बेटा, बात यह है कि यूपी के अंदर टोटल गवर्नमेंट कॉलेज है 23। कितने गवर्नमेंट कॉलेज है बेटा? 23 गवर्नमेंट कॉलेज है। और इन गवर्नमेंट कॉलेज की जो मेरिट रहेगी, जो कट ऑफ रहेगी 2023 की मैं बात कर रहा हूं, अकॉर्डिंग 2023, 2023 के अनुसार बेटा मैं बता रहा हूं आपको 2023 की क्या मेरिट गई थी वो मैं आपको बता रहा हूं, और इस बार क्या जाएगी मैं एवरेज बताऊंगा दोनों का। देखिए सबसे पहले हम जनरल कैटेगरी की अगर बात करें बेटा, तो देखो जनरल कैटेगरी में जो ज्यादातर गवर्नमेंट कॉलेज है, देखो भाई यूपी का सबसे टॉप गवर्नमेंट कॉलेज तो है केजीएमयू, लेकिन इसके अलावा बाकी वाले गवर्नमेंट कॉलेज भी अच्छे हैं, है ना। केजीएमयू को छोड़ दें तो बाकी जो गवर्नमेंट कॉलेज है, चाहे वो नया हो चाहे पुराना हो, उनकी जनरल कैटेगरी में जो बेटा कट ऑफ है, जो मेरिट है, पिछले साल की अगर हम बात करें बेटा तो वो आपकी गई थी 122 से लेकर के 125 के बीच में। तो इस बार भी इस बार भी 125 से लेकर के और 130 इसके बीच में जो बच्चा नंबर लेके आएगा उसे जनरल कैटेगरी में गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाएगा, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं बच्चों। देखिए, और जिनको टॉप का कॉलेज चाहिए, जैसे केजीएमयू हो गया, या जिनको बेटा आर एम एल कॉलेज चाहिए, राम मनोहर लोहिया आर एम एल, या जिनको बेटा यूपी यू एम एस चाहिए, यूपी यू एम एस, जो टॉप के दो तीन कॉलेज हैं उनका थोड़ा मेरिट ज्यादा जाता है बेटा। उनका जो मेरिट जाता है वो लगभग लगभग आपका बेटा 135 से 140 के बीच जाता है, है ना, बिल्कुल जी। अब हम चलते हैं बेटा ओबीसी। देखिएगा ओबीसी का मेरिट बीसी आप कह सकते हो, बीसी का जो मेरिट है बेटा वो जनरल से हमेशा दो या तीन नंबर कम रहता है, तो इसलिए बीसी का जो मेरिट जाएगा बेटा जहां तक मुझे लगता है 122 से लेकर के और 125 के बीच नंबर लाने वाले को बड़े ही आराम से जो है यूपी का गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। लेकिन हाँ, जो टॉप के कॉलेज है ना बेटा उनमें लगभग 132 से लेकर के और 137 तक जिनके नंबर होंगे उन्हें टॉप का कॉलेज भी मिलेगा। ओके, बिल्कुल जी, ये गवर्नमेंट कॉलेज की बात हो रही है यहाँ पे। ईडब्ल्यूएस की मेरिट बेटा काफी डाउन जाती है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का जो बच्चा होता है उसके लिए गवर्नमेंट कॉलेज में 10 परसेंटेज सीटें रिजर्व होती है बेटा, ठीक है ना। तो उनका जो मेरिट जाएगा ईडब्ल्यूएस का वो लगभग 120 का जाएगा, 120 से लेकर के 122 इसके बीच में जो नंबर लेके आएगा ईडब्ल्यूएस का बच्चा उसे आराम से कॉलेज मिलेगा। अब हम बात कर रहे हैं एससी की। एससी कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनको 116 से लेकर के 120 तक जो नंबर लेके आएगा उसे बड़े आराम से जो है गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होगा। हाँ बच्चों, एसटी की बात करते हैं। एसटी कैटेगरी में लगभग 110 से 115 तक की कट ऑफ जाती है बेटा। कई बार 110 से कम नंबर पर भी एसटी के बच्चों को कॉलेज मिलती है। देखो एक बात बताना चाहता हूं आपको, पहले टॉप कॉलेज की भी देख लीजिए आप। टॉप कॉलेज की अगर मैं बात करूं ईडब्ल्यूएस की, तो बेटा ईडब्ल्यूएस की टॉप कॉलेज की जो है वो 130 से लेकर के 135 के बीच में जाती है भाई, है ना। और एससी की अगर मैं बात करूं बेटा तो 125 से 130 के बीच में जाती है। और एसटी की अगर मैं बात करूं तो 120 से 125 के बीच में जाती हैं। यह बात हो गई किसकी बेटा, कैटेगरी वाइज कट ऑफ की बात हो गई गवर्नमेंट कॉलेज के लिए। अब एक चीज मेरी ध्यान से सुनना, देखो बेटा, देखिएगा एक बात आप समझिए, अगर पेपर इस बार हिंदी मीडियम में हो गया, पेपर कौन से मीडियम में हो गया बेटा, हिंदी मीडियम में, क्योंकि हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अगर पेपर हो गया बेटा अगर पेपर दोनों माध्यम में हो गया तो मेरिट जो है आपकी वो लगभग आप मान के चलना तीन से पांच नंबर तक बढ़ेगी। मेरिट आपकी तीन नंबर से लेकर के पांच नंबर तक बढ़ेगी। कब बढ़ेगी बेटा? अगर पेपर दोनों लैंग्वेज में हो गया तो लगभग पांच नंबर तक आपकी जो मेरिट है वो बढ़ेगी, ये आप मान के चलना। अगर मान लो जनरल में किसी को अगर 126 तक कॉलेज मिल रहा है या 127 तक मिल रहा है तो फिर उसकी मेरिट 130 चली जाएगी, इतना फर्क आ जाएगा भाई। और अगर केवल इंग्लिश मीडियम में पेपर हुआ तो भी सिलेक्शन सबसे ज्यादा हिंदी मीडियम वाले बच्चों के ही होंगे। इसका मैं रीजन बता रहा हूं, देखो देखो मेरे दोस्तों, पेपर देने वाले बच्चे कौन हैं? फॉर्म भरने वाले 70 से 80 परसेंटेज स्टूडेंट हिंदी मीडियम के हैं। तो कंपटीशन किसके बीच है? है तो कंपटीशन हिंदी मीडियम के बच्चों के बीच ही तो है भाई, ये हकीकत है। आपके साथ जिसका कंपटीशन है वो बच्चा भी तो हिंदी मीडियम का ही है। अगर आपको इंग्लिश कम आती है तो आपके कंपटीटर को भी तो कमी आ रही है, है ना। तो इसलिए बहुत ज्यादा डरने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है ना। और ये कोई थ्योरी का एग्जाम तो है नहीं बेटा कि या इंग्लिश से पूरे पेज तो भरने नहीं आपको, आपको तो क्वेश्चन की लैंग्वेज समझनी है और वो आप आराम से समझ लोगे, है ना। तो इसलिए पहले कॉन्फिडेंस रखो, लैंग्वेज को लेकर के डर नहीं रखना है अपने अंदर। हमने मुहिम चलाई है और मुझे भरोसा है कि हम लोग जीतेंगे दोनों माध्यम में पेपर करवाने के लिए। मेरे दोस्तों, मैं कई बार चक्कर काट चुका हूं, ठीक है ना। मेरे दोस्तों, मैंने कई बार क्लासें मिस कर करके मैं जो है आपके डीन सर से मिला हूं, कोऑर्डिनेटर सर से मिला हूं। और मैं जो है मेरे दोस्तों, आ, मेरा प्रयास रहता है, मैं अनेकों गार्जियन से बात कर चुका हूं, एडवोकेट से बात कर चुका हूं, बहुत सारे गवर्नमेंट कॉलेज के प्रिंसिपल सर से बात कर चुका हूं। मैंने उनके सामने हाथ जोड़े हैं कि सर प्लीज आप भी एप्लीकेशन भेजिए, बच्चों के लिए प्रयास कीजिए। और बहुत सारे बच्चों ने प्रयास किया है, गार्जियन ने प्रयास किया है, टीचर्स ने प्रयास किया है। मैं सभी का थैंक यू कहना चाहता हूं कि ये जो हम आवाज उठा रहे हैं, ये हम सब की आवाज है, ये यूपी के बच्चों की आवाज है और इस आवाज को सोशल मीडिया पे बुलंद करने की जरूरत है। और यूनिवर्सिटी तक लेटर के द्वारा, पोस्ट ऑफिस के द्वारा मेरे दोस्तों ये बात पहुंचाने की भी जरूरत है। अब देखते हैं क्या होता है। अब बच्चों देखिएगा, इतनी बात समझ में आ गई आपके? बिल्कुल आ गई। बच्चों एक थोड़ी सोचने वाली बात है, आप मन में डर तो रहे हो चलो, लेकिन एक बात सोचो बच्चा, 200 नंबर का ये पेपर है, बिल्कुल है, 200 क्वेश्चन आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं, नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं। मान लो कि इन 200 में से आप जो हैं, आप आप केवल 100 और 50 क्वेश्चन ही अटेंड कर पा रहे हो, पीछे जो 50 क्वेश्चन है उनके बारे में आपको कोई आइडिया नहीं है। तो ये 50 छोड़ोगे नहीं छोड़ोगे, आप अटेंड तो ये भी करोगे। तो अगर ये 50 अटेंड करोगे ना तो भी भाई साहब 20 15 20 क्वेश्चन तो आप वैसे भी सही करोगे ना। तो जब नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो बेनिफिट तो है ना। तो अपने अंदर के डर को पहले दूर भगाओ, जब तक डर बाहर नहीं निकलेगा, है ना बच्चों, तब तक जो है हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मेरे दोस्तों, यूपी के अंदर पिछली बार मुझे पता है एक गुड़िया जिसके 61 परसेंटेज थे, वो बच्ची आज टॉप गवर्नमेंट कॉलेज में यूपी के अंदर पढ़ रही है। एक सामान्य किसान परिवार की बच्ची जिसके पिताजी दिहाड़ी का काम करते हैं गुजरात के अंदर, एक स्टील की फैक्ट्री के अंदर जिसके पिता काम करते हैं, वो बेटी आज हमारे यूपी के टॉप कॉलेज में पढ़ रही है। तो इसलिए आप डरे ना, घबराए ना, ये ना सोचें कि आप जो हैं वो कुछ कर नहीं पाएंगे, आपके तो परसेंटेज कम है, आपका तो हिंदी मीडियम है। ये सोच करके अपना मोरल डाउन ना करें, पॉजिटिविटी से आगे बढ़ें। ये मेरा निवेदन है बेटा, खुद को होपलेस ना करें आप। आपको पढ़ाने में कोई कमी छोड़ रहे हैं आप बताइए? कभी क्लास मिस की? कभी? एक एक पल, एक एक क्षण आपके लिए बेटा लगे हुए हैं। अभी एम्स का फॉर्म आ चुका है बेटा, सभी को एम्स का फॉर्म लगाना है। यूपी में एम्स के टोटल चार कॉलेज है बेटा, दो पैरामेडिकल के हैं और दो ही BSc नर्सिंग के हैं। तो इन चार कॉलेजों के अंदर भी मैं चाहता हूं मेरे विजियन सेलेक्ट होके जाएं, मेरा परिवार उनमें जाए। सभी को फॉर्म लगाना है आपको, एम्स का भी, यूपी वाला भी लगाना है, एम्स वाला भी लगाना है। रायबरेली एम्स है, गोरखपुर एम्स है, इनमें पैरामेडिकल भी है, BSc नर्सिंग भी है, सभी को रजिस्ट्रेशन करना है। ठीक है बेटा, बिल्कुल। कोई दिक्कत आती है आप मेरे को बताइए, मैं सॉल्व करूंगा बेटा, ठीक है ना, बिल्कुल। अब देखिए प्राइवेट कॉलेज, और हाँ एक चीज मैं बताना भूल रहा हूं। देखो बेटा, आपको पता है यूपी की जो अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी है ना बेटा, अगले महीने फॉर्म निकाल देगी, ये कंफर्म है। हो सकता है फॉर्म इस महीने के लास्ट में आ जाए, मार्च के लास्ट में आ सकते हैं फॉर्म। अब देखना एक बात बेटा, सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है ABVMU की वेबसाइट पर, क्लियर। सबसे पहले आप फॉर्म अप्लाई करोगे, फॉर्म अप्लाई करने के बाद बेटा आपका एग्जाम होगा जून में, क्लियर है। जून में एग्जाम दे दोगे, इसका रिजल्ट आ जाएगा बेटा जुलाई में। जुलाई में इसका क्या आ जाएगा बेटा, रिजल्ट आएगा। रिजल्ट आने के बाद इसकी काउंसलिंग होगी बेटा, और जब काउंसलिंग होगी ने तो काउंसलिंग के दौरान आपको वेबसाइट पर जाकर के कॉलेज का चुनाव करना पड़ेगा, कॉलेज भरने पड़ेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि सर मुझे तो कॉलेज पता नहीं है, गवर्नमेंट अच्छा कौन सा और प्राइवेट अच्छा कौन सा, वो मैं सेलेक्ट कराऊंगा आपको। कॉलेज सिलेक्शन में Vijay Education बेटा आपकी पूरी मदद करेगा, मैं पूरी हेल्प करूंगा। जो अच्छे कॉलेज हैं, जिनका अपना खुद का हॉस्पिटल है बेटा, जिन कॉलेजों की अच्छी फैकल्टी है, जो कॉलेज सिटी के अंदर हैं, जो कॉलेज प्रॉपर हॉस्पिटल ड्यूटी भेजते हैं, जिन कॉलेजों की अच्छी लैब और लाइब्रेरी है, जिन कॉलेजों की आईएनसी से मान्यता है बेटा, है ना, जो ओल्ड कॉलेज हैं, है ना, जिनका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है, जो एक्स्ट्रा फीस नहीं लेते हैं, ऐसे कॉलेजों की एक पूरी लिस्ट हमने बना रखी है और वो ही कॉलेज आपको हम बताएंगे और आपको वही लेना है और उनमें पढ़ना है, है ना। बिल्कुल जी। अब देखिए बेटा, तो ये पूरा एक सिस्टम चलता है। और बेटा जब ये काउंसलिंग चलेगी ने, ये जब काउंसलिंग होती है ना बेटा, तो इसमें भी अलग अलग राउंड की काउंसलिंग होती है। फर्स्ट राउंड होगा, कुछ बच्चों को पहले राउंड में कॉलेज मिलेगा, फिर अगला सेकंड राउंड होगा, कुछ को सेकंड राउंड में मिलेगा, फिर थर्ड राउंड की काउंसलिंग होगी, फिर फोर्थ राउंड की होगी, फिर फिफ्थ राउंड की होगी, फिर सिक्स्थ राउंड की होगी। पिछली बार तो बच्चों सात तक राउंड चले थे, है ना। तो इसलिए डरे ना, डरे ना, और धीरे धीरे मेरिट डाउन जाती है, मेरिट डाउन आती है धीरे धीरे बेटा, है ना। मैं तो और भी कट ऑफ आपको ज्यादा बता रहा हूं, इससे भी कम कट ऑफ पे गवर्नमेंट मिलता है, है ना, बिल्कुल। अब देखो बेटा, अब कई बार ऐसा होता है कि मान लो एक बच्चे के नंबर आए हुए हैं 128, अब उस बच्चे ने एक नंबर पे भरा केजीएमयू काउंसलिंग के समय और उसने कोई कॉलेज भरा ही नहीं। अब वो बच्चा कहेगा सर मेरे 128 थे, मुझे तो मिला ही नहीं। अरे भाई, तो आपने एक ही कॉलेज भरा केजीएमयू, केजीएमयू की तो कट ऑफ 135 से ऊपर गई, इसलिए आपको मिला नहीं। तो आपको केजीएमयू के साथ कुछ और भी कॉलेज भरने थे। तो बच्चे ने कहा कि सर मुझे तो पता नहीं था, मुझे तो गाइड नहीं किया किसी ने। तो इसलिए कहता हूं बेटा, काउंसलिंग में आपको पूरा गाइडेंस चाहिए और उसमें मैं वास्तव में आपकी पिछली बार भी बहुत मदद करी है मैंने, इस बार भी बहुत करूंगा। लेकिन मैं मदद उन्हीं बच्चों की करूंगा जो पढ़ेंगे, जो मुझे लगेगा कि वास्तव में जो पढ़ रहे हैं, जो सच्चा प्रयास कर रहे हैं, मैं उनका भाई बनूंगा, मैं उसका परिवार बनना चाहता हूं जो वास्तव में पढ़ना चाहते हैं, है ना, बिल्कुल जी। अब देखिए बेटा, प्राइवेट कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज कितने नंबर पे मिलने वाला है। देखो बेटा, प्राइवेट कॉलेज जो है ना, मैं अगर बात करूं जनरल कोटे की, तो देखो आपको प्राइवेट कॉलेज के लिए 120 में से, देखो 120 में से बेटा आपको पिचहत्तर नंबर तो मिनिमम लाने पड़ेंगे, तभी आप काउंसलिंग में शामिल हो पाएंगे। मतलब कि इतने नंबर तो कम से कम लाने हैं, तभी आपको काउंसलिंग करवाने का मौका मिलेगा। किसका मौका मिलेगा? काउंसलिंग का। अगर आप इस पिचहत्तर से कम नंबर लाओगे तो फिर आपको काउंसलिंग का चांस ही नहीं मिलेगा, काउंसलिंग का चांस ही नहीं मिलेगा। समझ रहे हो बात को? बिल्कुल। पिचहत्तर नंबर तो लाने हैं, कुछ कैटेगरी में सत्तर नंबर तक भी चांस मिल जाता है, सत्तर से नीचे तो किसी को भी चांस नहीं मिलता। ओके, बिल्कुल। अब देखिए फिर कॉलेज कितने नंबर पर मिलता है प्राइवेट। देखो बेटा, अच्छा टॉप का अगर प्राइवेट कॉलेज चाहिए, कैसा प्राइवेट कॉलेज? टॉप का प्राइवेट कॉलेज, बढ़िया प्राइवेट कॉलेज चाहिए तो बेटा आपके जनरल कोटे के अंदर नंबर जो है वो आप मान के चलिएगा सौ से ऊपर होने चाहिए। अच्छा बढ़िया शानदार कॉलेज चाहिए तो, है ना। इसी तरह से ओबीसी में टॉप का बेटा प्राइवेट कॉलेज चाहिए तो आपके नब्बे से ऊपर नंबर होने चाहिए, ठीक है ना। ईडब्ल्यूएस के अंदर बेटा कम से कम पचासी से ऊपर नंबर लाओगे तो अच्छा सा कॉलेज मिलेगा, बढ़िया कॉलेज मिलेगा, है ना। एससी की अगर मैं बात करूं तो लगभग 80 प्लस पे एक अच्छा सा ढंग का कॉलेज मिलेगा बेटा। और एसटी में 75 प्लस पे आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा। दिव्यांग बच्चों को 70 प्लस। दिव्यांग बच्चों को तो बेटा जो दिव्यांग होते हैं ना, जो अपंग होते हैं, जो फिजिकली हैंडीकैप्ड होते हैं ना बेटा, उनको 90 से ऊपर नंबर लाने पर गवर्नमेंट मिल जाता है, ठीक है ना, क्योंकि इनको रिजर्वेशन है, ठीक है ना भाई। इस बात को समझना बेटा। कुछ प्राइवेट कॉलेज ऐसे होते हैं जो काफी मीडियम क्वालिटी के होते हैं, बहुत अच्छे नहीं होते, तो वो जो प्राइवेट कॉलेज है बेटा वो कम नंबर पर भी अलॉट हो जाते हैं आपको। पिछली बार हुआ ही था, पिछली बार जनरल कोटे के अंदर 85 नंबर से लेकर के 100 नंबर तक भी कुछ बच्चों को कॉलेज मिले थे, मतलब 85 तक भी कॉलेज अलॉट हुए ही थे। तो अगर कोई 85 वाला है, 80 वाला है, या मेरे दोस्तों 87 वाला है, तो अब इस तरह के बच्चों को कॉलेज मिलेगा तो वो सचमुच बहुत अच्छा नहीं होगा। तो प्राइवेट कॉलेज के लिए भी अच्छा मेहनत करना पड़ेगा। अब देखो, अगर मैं ओबीसी बात करूं ओबीसी की, तो ओबीसी वालों को भी वैसे तो बच्चों देखो 80 नंबर पर कॉलेज मिलता है भाई, 80 पर पिछली बार मिला था, 80 से एक नंबर कम, दो नंबर कम, दो नंबर ज्यादा, इस तरह से 84, 85, 86, 78, 79 इस तरह से मिला था पिछली बार। लेकिन बात वही है, बहुत अच्छा नहीं होगा फिर वो, है ना। ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस को बेटो 77 पे, 78 पे, 79 पे, 80 पे मिला था पिछली बार भी कॉलेज।
ठीक है ना। इसी तरह से अगर मैं बात करूं एस सी एस टी की, तो यहां पर भी बेटा पिचहत्तर के अराउंड जो है कॉलेज मिले थे और यहां पर सिक्सटी सेवन, सिक्सटी फाइव के अराउंड कॉलेज मिले थे, क्योंकि एसटी वालों को और एससी को बेटा थोड़ा रिजर्वेशन है, ठीक है ना, इसलिए वो पिचहत्तर से नीचे नंबर लाने पर भी उनको मौका मिलता है, सत्तर, सड़सठ, सड़सठ तक मिलता है। पिछली बार क्या होता बेटा, लास्ट में एक बार सिक्सटी फाइव तक बच्चों को शामिल किया था, वो मोपअप राउंड में शामिल किया था बेटा, ठीक है ना। तो ऑन एंड एवरेज की मैं बात करूं तो आपको काउंसलिंग की प्रक्रिया में भाग लेना है तो इतने नंबर लाने पड़ेंगे पिचहत्तर। और अच्छा कॉलेज चाहिए, बढ़िया कॉलेज चाहिए तो सौ से ऊपर नंबर तो मिनिमम चाहिए प्राइवेट के लिए। और गवर्नमेंट चाहिए बेटा, गवर्नमेंट चाहिए तो मेरा, अगर मेरी बात मानते हो तो अपना टारगेट रखो वन थर्टी फाइव प्लस, इससे ऊपर नंबर आप लेके आ जाओ, मैं आपको गवर्नमेंट कॉलेज दिलाऊंगा, ये मैं प्रॉमिस कर रहा हूं। एक सौ पैंतीस से ऊपर लाओ, मैं आपको मनपसंद कॉलेज दिला दूंगा, ये मैं भरोसा दिलाता हूं बेटा। देखो केजीएमयू इस बार एक सौ चालीस पर, एक सौ पैंतालीस पर भी मिल सकता है। केजीएमयू की मेरिट बेटा दो नंबर पांच नंबर बढ़ती रहती है, है ना, बिल्कुल जी। तो मैं आपको बेटा भरोसा दिलाता हूं कि आप अगर जितनी अच्छी मेहनत करोगे, ठीक है ना, मैं आपको उतना ही अच्छा कॉलेज दिला सकता हूं, क्योंकि मैं अच्छी काउंसलिंग करवाऊंगा, बढ़िया चॉइस फिलिंग कराऊंगा। तो कई बार क्या होता है बेटा, चॉइस फिलिंग हम अच्छी नहीं करते ना कॉलेज की, तो कई बार एक सौ पच्चीस नंबर वाले को भी गवर्नमेंट नहीं मिलती और एक सौ तेईस वाले को मिल जाती है। तो वो हमारी काउंसलिंग का हमारा प्रोसेस अच्छा होना चाहिए, है ना, उसमें हम बहुत हेल्प करेंगे बच्चों को। और बेटा मैं काउंसलिंग के लिए आपसे पैसा नहीं लूंगा, मैं अच्छी काउंसलिंग इसलिए कराऊंगा क्योंकि आपका हक है, आप मेहनत कर रहे हो, आप पढ़ रहे हो, आप जुनूनी हो, आप इसलिए ये वीडियो देख रहे हो, ठीक है ना। आज आप ये जानकारी देख रहे हो, आप जानना चाह रहे हो कि यार मैं कितना पढ़ूं, मैं कितने नंबर लाऊं तो मेरे को मिल जाएगा। आपको बेटा फिक्र है अपने मम्मी पापा की, आप जड़ों से जुड़े हुए हो, आपने परेशानियां देखी है, आपके घर वालों ने प्रॉब्लम देखी है, आप मिडिल क्लास फैमिली से हो, इसलिए आपको एहसास है। मैं बस यही चाहता हूं बच्चों, मेहनत करनी है अपने को मिलके, है ना। मेहनत करने के लिए आपको अपना जो विजय परिवार है, अपने विजय परिवार के अंदर मेरे प्यारे बच्चों, जैसे कि अभी जो अपन ने नया जो सेशन आपके लिए शुरू किया था, ये जैसे अपना अटल फोर जीरो बैच है, बहुत बड़ी संख्या में बच्चे इस बैच में एनरोल हुए हैं, ठीक है ना। मैंने ऐसा पहली बार देखा है कि इस बैच को लॉन्च हुए केवल तीन दिन हुए हैं बेटा, तीन दिन हुए और हजारों बच्चों ने एनरोलमेंट कर लिया इस बैच में।
वास्तव में मैं इस प्यार के सामने, इस सपोर्ट के सामने बेटा नतमस्तक हूँ। आप सभी अभिभावकों का मुझे लगता है कि ये एक मुझे ईश्वर रूपी आशीर्वाद आप बच्चों ने दिया है, आपके अभिभावकों ने दिया है। मैं इसके लिए हमेशा जो है आपके गार्जियंस, आपके जो मम्मी पापा है, ठीक है ना, मैं उनको प्रणाम करना चाहूँगा और मैं हमेशा आपके लिए अच्छी दुआ करूँगा कि वास्तव में बच्चों आपको फिक्र है अपनी स्टडी की, आपको विश्वास है अपने गुरुजनों पर, आपको विश्वास है अपने विजय परिवार पर। और मैं भरोसा दिलाता हूँ कि इस विश्वास को बनाए रखने के लिए मुझे जितनी मेहनत करनी पड़ेगी मैं आपके लिए करूँगा, ठीक है ना। इस बैच के अंदर जो अटल फोर जीरो है बेटा, इस बैच में हम लोग जो है चौदह मार्च से जो है क्लासों की शुरुआत करेंगे, ठीक है ना। इस बैच में आपको लाइव प्रॉपर क्लासें मिलेगी, लाइव के साथ साथ मैं टेस्ट उपलब्ध करा दूंगा, मैं आपको बेटा नोट्स उपलब्ध करवाऊंगा, मैं पी वाई क्यू, पी पी जो जितने भी मेरे दोस्तों जो मॉडल पेपर है, डी पी पी है, है ना। इसके अलावा मैं कुछ ऑलरेडी आप, आप अगर एडवांस में पढ़ना चाहोगे तो मैं कुछ रिकॉर्डेड क्लासें भी आपकी डिमांड पे दूंगा, लेकिन बच्चों मैं आपकी स्टडी में कमी नहीं रहने दूंगा, ये मैं भरोसा दिलाता हूं बेटा। आप विजय परिवार से अगर जुड़ते हो तो एक संकल्प लेके जुड़ना कि मुझे तो दो हज़ार चौबीस के अंदर गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना है, मुझे दो हज़ार चौबीस में टॉप कॉलेज में पढ़ना है, ये संकल्प लेकर के विजय परिवार के साथ जुड़ना। आप अटल फोर बैच को ज्वाइन कर सकते हो। अटल फोर बैच में जुड़ोगे तो यूपी नर्सिंग की तैयारी भी हो जाएगी और एम्स BSC नर्सिंग की भी बेटा हो जाएगी, ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल जी। और इसके अलावा मैं दूसरी बात कह रहा हूं, जैसे ही आप बच्चा ऐप को डाउनलोड करोगे और ऐप के अंदर जब आप जाओगे तो वहां प्रत्येक बैच के ऊपर क्लिक करोगे तो नीचे जहां बाय नाउ का ऑप्शन आता है, अब वहां पे I am interested का ऑप्शन आ रहा है। आप जैसे ही इस ऑप्शन पे बेटा क्लिक करोगे ना तो पेमेंट का लिंक, पेमेंट का लिंक आपके व्हाट्सएप पर भी जाएगा और आपके बेटा पेमेंट का जो लिंक है वो आपके व्हाट्सएप पर इस तरह से आएगा, ठीक है ना। और आपके एसएमएस के अंदर भी इस तरह से पेमेंट का लिंक आएगा इनबॉक्स में। भले ही आप इनबॉक्स की लिंक पे या व्हाट्सएप वाले पेमेंट की लिंक पे क्लिक करके पेमेंट कर देना, छह सौ नब्बे आपका कोर्स चालू हो जाएगा। ये जो ऑफर है बेटा अब केवल तीन दिन के लिए है, है ना, दस मार्च तक ये ऑफर है, तो कोई भी बच्चा जुड़ सकता है, आपका भाई, आपका रिलेटिव, आपका साथी, क्लासमेट कोई भी हो तो उस तक न्यूज़ पहुंचाना। आप बेटा अगर पहले से ही जुड़े हुए हो थ्री जीरो बैच में, टू जीरो में, वन जीरो में, तो बहुत बढ़िया बात है, आप उन्हीं बैच में रह के मेहनत करते रहो, पढ़ते रहो, एफर्ट लगाते रहो, अपनी तरफ से कमी मत छोड़ना इस बार बेटा, कोई हमारे ऊपर अंगुली ना उठा पाए, ध्यान रखना, विश्वास रखना है, मेहनत करनी है और आगे बढ़ना है, ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल। बहुत सारे बच्चे हैं जिसके मम्मी पापा या मेरे दोस्तों कहीं और रहते हैं और आप कहीं और रह के पढ़ रहे हो, तो आप अगर जो है आपके पिताजी से, भाई से पेमेंट करवा के फिर कोर्स चालू कराना चाहते हो तो स्क्रीन पे बेटा जो नंबर दिख रहे हैं ना, इन नंबरों पे आप फ़ोन पे या गूगल पे डलवा दो, इसके बाद में पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेकर के आप इन नंबरों पे व्हाट्सअप कर दीजिए, ठीक है ना। और अपनी जो टीम है बेटा, इनको जब पेमेंट का स्क्रीनशॉट व्हाट्सअप करो तो नीचे आप अपने नंबर लिख के भेज देना कि मुझे इस नंबर पे मेरा बैच एक्टिवेट कराना है। पैसा भले ही आप किसी और से भी भिजवाओगे तो भी आपके नंबर पे हमारी टीम जो है कोर्स एक्टिवेट कर देगी बेटा, ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल जी। और मेहनत करनी है, अच्छी तरह से मेहनत करनी है। Vijay Education app टैब में, कंप्यूटर में, लैपटॉप में, एप्पल का जो आईफोन है उसमें, Android फ़ोन में, जिसमें भी आप चलाना चाहते हो चला पाओगे, ठीक है कि नहीं है? बिल्कुल जी। तो ये मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ। और इसके अलावा बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर अब कितना पढ़ें, तो देखो बच्चा, वैसे तो पढ़ने की कोई लिमिटेशन तो होती नहीं कि एक लेवल, ऐसा कुछ लिमिटेशन या लेवल नहीं है, लेकिन फिर भी आप जितना पढ़ सकते हो बेटा, जितने में आप कंफर्टेबल हो, है ना, आपको रेस्ट भी करनी है, नींद का भी एक स्पेसिफिक टाइम होता है, वो तो उतना चाहिए शरीर को। इसके अलावा अपनी हेल्थ का ध्यान रखते हुए, ठीक है ना, आप मेहनत करते रहें, पढ़ते रहें, ठीक है ना। मैं तो कहता हूँ जितना ज़्यादा पढ़ सकते हो पढ़ो अपना, लेकिन देखो इस दिमाग को मैं हमेशा कहता हूँ प्रेशर कुकर नहीं बनाना, फालतू का टेंशन नहीं लेना, किसी तरह से डिप्रेस नहीं होना, कोई फालतू का व्यक्ति आपके ऊपर कोई नेगेटिव कमेंट कर दे, कुछ आपके बारे में नेगेटिव कह दे तो रिएक्ट नहीं करना। नेगेटिव बातें इस कान से सुन के इस कान से निकाल दो। फिलहाल आपको फोकस किस पे करना है, अपने टारगेट पे बस। जिन भी लोगों को जवाब देना है वो एग्जाम के बाद देंगे, और वो जवाब देंगे अपनी सफलता से, वो जवाब देंगे अपने सिलेक्शन से। आपके ऊपर, आपके परिवार के ऊपर किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी आती है तो उस परेशानी का जवाब भी बेटा आपको सफल होकर के देना पड़ेगा, ठीक है ना। बिल्कुल सीधी सी बात है। और बाकी सब अच्छा कर रहे हो, बहुत बढ़िया मेहनत कर रहे हो, सभी को बेस्ट ऑफ लक कहूँगा। मैंने जो अभी कट ऑफ बताई है बस उतने नंबर आपको लाने हैं, कम से कम उतने लेके आ जाना, कॉलेज में दिलाऊंगा, ये मैं भरोसा दिलाता हूँ आपको, ठीक है ना। बिल्कुल, थैंक यू सो मच. और हाँ, पेपर हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होना चाहिए, इसके लिए प्लीज़ मुहिम को रुकने मत दीजिए। जितने भी बच्चे हैं, मेरा सभी से हाथ जोड़ के निवेदन है, देखो बेटा मैं आपके लिए यहाँ पे एक स्तंभ की तरह खड़ा हूँ। मेरे ऊपर बेटा पाँच लाख बच्चों की जिम्मेदारियां हैं। एम्स के फॉर्म आ रहे हैं, महाराष्ट्र के फॉर्म आ रहे हैं, है ना, किसी राज्य के अंदर काउंसलिंग का सेशन चल रहा है पिछले साल का, ठीक है ना। मुझे हर एक बच्चे की जिम्मेदारी है। मैं भी लखनऊ आने के लिए एक दो बार पहले प्रयास किया था, लेकिन वहाँ पर सर उपलब्ध नहीं थे, मैं उनसे एम्स में जाके मिल के आया। मैं बेटा जैसे ही यहाँ पे देखो मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी है, आप मेरी स्थिति को थोड़ा समझना। मैं लखनऊ आना चाह रहा हूँ, मैं वहाँ पहुँचने का प्रयास भी कर रहा हूँ, लेकिन बेटा थोड़ी मैं जैसे ही निकलने का प्रयास करता हूँ तभी कोई ना कोई ऐसा इंसिडेंट हो जाता है। अभी एम्स का फॉर्म आ गया बेटा, तो मुझे दो चार दिन बच्चों को एम्स के फॉर्म भराने हैं, लेकिन जैसे ही मुझे अवसर मिला बेटा मैं भी आपसे मिलने के लिए ज़रूर आऊँगा। लेकिन मेरा सपोर्ट यहाँ से हज़ार गुना ज़्यादा है, ठीक है। मेरी ये आवाज़ हर एक बच्चे तक पहुँचती है और इसी आवाज़ की बदौलत बेटा आज हमारा जो इतना बड़ा मुहिम चल रहा है, ठीक है ना, इतनी बड़ी मुहिम चल रही है। और मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ एक जो हैं हमारे विद्यार्थी जिन्होंने योगी आदित्यनाथ जी को मेरे दोस्तों जो है ज्ञापन दिया है, उनको एक एप्लीकेशन थमाई है। मुझे भरोसा है आपके जो मुख्यमंत्री है उत्तर प्रदेश के, ठीक है, या जो मुख्यमंत्री जी की जो टीम है वो शायद उसके ऊपर एक्शन ले सकती हैं। एक बच्चे का जो है मेरे दोस्तों जिसने मुझे ये डिटेल भी सेंड करी थी व्हाट्सएप के ऊपर कि सर मैंने ये एप्लीकेशन जो है एक जन सुनवाई के अंदर दे दी है, ठीक है ना, तो मुझे लगता है उस पर एक्शन लिया जाएगा। और वैसे एक्शन की भी ज़रूरत नहीं है, बस हमें तो इतना चाहिए कि यूनिवर्सिटी वेबसाइट पर डाल दे कि भाई पेपर दोनों मीडियम में होगा, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों ने जो भी लखनऊ के आसपास के थे सभी ने ज्ञापन दिए हैं, यूनिवर्सिटी में सभी ने दिए हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चों ने मुझे लेटर भेजे हैं जिन्होंने अपने स्थायी जो एमएलए थे उनको ज्ञापन दिए हैं। कुछ बच्चों ने जो मंत्री है, ठीक है, जिनके विधानसभा क्षेत्र के, उन्होंने मंत्री तक भी लेटर पहुंचाए हैं। कुछ बच्चों ने न्यूज़पेपर तक पहुंचाए हैं, है ना। तो मैं सभी बच्चों का भी इस बात के लिए धन्यवाद देना चाहता हूं। और आपको रुकना नहीं है बेटा, आपके मोहल्ले में कोई विधायक आए, आपके मोहल्ले में कोई मंत्री आए, आपके मोहल्ले में मुख्यमंत्री जी आए, उनका कहीं से काफिला जाए, ठीक है, उनके साथ जो भी टीम मेंबर हो आप उनको एप्लीकेशन थमा दो, ठीक है ना। इतना बड़ा हमारा उत्तर प्रदेश है बेटा, ये जो सरकार के नुमाइंदे हैं आप इनको जहां मिले वहां एप्लीकेशन दो। कोई भी जिला कलेक्टर की सुनवाई हो, तहसीलदार की सुनवाई हो, ठीक है ना, आप उनको भी ये ज्ञापन दो, ये एप्लीकेशन दो बेटा, है ना। गवर्नमेंट के हर एक डिपार्टमेंट में ये एप्लीकेशन जानी चाहिए कि हमारा ये एग्जाम दोनों माध्यम में हो, चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो गवर्नमेंट का, आप वहाँ एप्लीकेशन दीजिए। कलेक्टर हो, तहसीलदार हो, एसडीएम हो, मंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, विधायक हो, है ना, शासन सचिव हो, कोई भी हो बेटा, यूनिवर्सिटी के डीन हो, एग्जाम कोऑर्डिनेटर हो, वाइस चांसलर हो, ठीक है ना, सभी तक यह जानकारी आप पहुंचाते रहिए। मुहिम हमारी रुकनी नहीं चाहिए बेटा, हमारी मुहिम रुकनी नहीं चाहिए। हमें पेपर दोनों माध्यम में करवाना है, बाकी सभी राज्यों में भी दोनों माध्यम में होता है। एम्स का पेपर दोनों माध्यम में, राजस्थान का दोनों माध्यम में, एमपी का दोनों माध्यम में, झारखंड का, उत्तराखंड का, छत्तीसगढ़ का दोनों माध्यम में, तो हमारे यूपी का क्यों नहीं। बस ये मुहिम हमें चलानी है बेटा, ठीक है ना। Thank you, thank you, thank you, thank you बेटा, थैंक यू।